दोस्तों आज की इस video का टॉपिक है कि मोटर में heating की जो प्रॉब्लम होती है तो वह क्यों होती है, या अक्सर इंटरव्यू वगैरह में पूछ लिया जाता है प्रश्न, तो लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। तो अगर आप इस पूरी video को ध्यानपूर्वक देख लेते हैं तो आपको heating की प्रॉब्लम क्यों होती है, किन किन कारणों से होती है, तो वो कारण मैं आपको बता दूंगा और उन कारणों को हम कैसे दूर करें जिससे मोटर की heating की जो प्रॉब्लम है वो हमारी सॉल्व हो जाए, तो यह भी मैं आपको बताऊंगा। तो पूरी video के साथ लास्ट तक बने रहिएगा जिससे यह टॉपिक आपका अच्छे से क्लियर हो जाए। तो देखिए, पहला इसमें हमारा जो प्रॉब्लम होती है वोल्टेज अनबैलेंस की प्रॉब्लम। होता क्या है कि मोटर जो हमारी होती है उसके नेम प्लेट पर स्पष्ट रूप से लिखा हुआ होता है कि वह कितने वोल्टेज पर चलने में कंफर्टेबल है। जैसे कि 380 से लेकर के 415 वोल्ट अगर उस पर लिखा हुआ है तो हमको इसी बीच में आपको इसमें वोल्टेज हमें देना चाहिए। अब मान लीजिए किसी कारणवश वोल्टेज जो हमारा वो डाउन होकर के 350 वोल्ट हो जाता है या बढ़ करके 430 वोल्ट के आसपास हो जाता है, तो इसमें मोटर में हमारे heating की प्रॉब्लम आने लगती है। होता क्या है कि जब हमारे मोटर में जो वोल्टेज है वह कम जाता है, उसका जो जितना उसके नेम प्लेट पे लिखा हुआ उससे कम वोल्टेज जाता है, तो जिससे क्या होता है कि जब वोल्टेज जो है हमारा वह कम होता है तो जो करंट होती है हमारी वह बढ़ जाती है, और यह करंट जब बढ़ जाती है तो इसकी वजह से मोटर में heating होने लगती है। तो हम यहाँ पर क्या करना चाहिए कि आप जा कर के सब स्टेशन में जा कर के देख लीजिए कि अगर वोल्टेज सही में कम आ रहा है तो टैप को आप ऊपर नीचे करके, अगर ज़्यादा है तो आप कम कर दीजिए, और वोल्ट अगर वोल्टेज कम है तो टैप को बढ़ा करके आप वोल्टेज को मैनेज कर लीजिए, जिससे मोटर की जो heating की प्रॉब्लम है वह हमारी दूर हो जाएगी। जो दूसरा है हमारा बियरिंग की प्रॉब्लम। अब बियरिंग की प्रॉब्लम जो होती है कि जो हमारी मोटर होती है उसके दोनों साइड में दो बियरिंग लगी हुई होती है जो उसके इस रोटर होता है। अब क्या होता है कि जैसे जैसे जब मोटर हमारी चलती है तो इसमें हीट उत्पन्न होता है, और इस हीट की वजह से जो बेयरिंग में जो लुब्रिकेशन होता है या ग्रीस होता है या ऑयल हम जो भी भरते हैं लगाते हैं वह धीरे धीरे सूखने लगता है, जिसकी वजह से जो बेयरिंग के जो छर्रे होते हैं वो सू मतलब उनमें लुब्रिकेशन ख़त्म होने लगता है। इसकी वजह से जो बेयरिंग से है कटकटाहट की आवाज़ होती है और मोटर हमारी जाम होने लगती है। तो यहाँ पर हमें क्या करना, आप कभी भी मोटर के पास जा कर के आप देखेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे तो एक नॉइस आने लगती है, आवाज़ आने लगती है, जिससे आपको काफ़ी हद तक अंदाज़ा लग जाता है कि बेयरिंग की प्रॉब्लम है। तो यहाँ पर हम क्या करें कि एक शेड्यूल आप बना लें कि 3 महीने में या 6 महीने में इसका आप प्रॉपर एक मेंटेनेंस रखें और इसमें आप बेयरिंग को आ, मतलब जो इसकी ग्रीसिंग है वो करते रहें, या बेयरिंग अगर ख़राब हो गई है तो आप चेंज कर दें। तो जिससे क्या होता है कि बेयरिंग की वजह से जो जो फ्रिक्शन की वजह से जो हमारा heating होने लगती है वह हमारी दूर हो जाएगी। और ध्यान रखिएगा कि जो मोटर में जो ग्रीसिंग की मतलब जो हमारी बेयरिंग है उसमें जब ग्रीसिंग करें तो वह 75% से ऊपर आप ग्रीसिंग ना करें। इतना क्यों, 75% के आसपास ही आप ग्रीसिंग करें, जिससे मोटर की जो लाइफ है वह हमारी मेंटेन रहेगी और बेयरिंग की भी लाइफ मेंटेन रहेगी। अगला है हमारा कूलिंग की प्रॉब्लम। कूलिंग में क्या होता है कि जो हमारी मोटरें होती हैं दोस्तों, इंडक्शन की या कोई भी मोटर होती है, उसमें विंग्स इस तरह से बने हुए होते हैं और इसकी जो रोटर होती है यहाँ पीछे साइड में एक फ़ैन लगा हुआ होता है।
अब यह फ़ैन क्या करता है कि जब हम मोटर में थ्री फेस या जो भी सप्लाई देते हैं हम, जिसकी वजह से जब फ़ैन ये रोटर घूमता है, रोटर की वजह से ये फ़ैन घूमता है। अब इस फ़ैन के घूमने की वजह से यहाँ से हवा पास होती है प्रेशर के साथ। अब तो यहाँ पर जो खांचे कटे हुए होते हैं, ये ये नालियाँ बनी हुई होती हैं, ये हवा इन्हीं के माध्यम से पास होती है, जिससे हमारी मोटर की कूलिंग होती रहे, होने लगती है। अब क्या होता है, कभी-कभी जब मोटरें काफ़ी दिनों तक मेंटेनेंस नहीं होता है तो यहाँ पर क्या डस्ट वगैरह या कचरा गिर जाता है यहाँ पे, तो जिससे पूरी तरह से एयर पास नहीं हो पाती है। इस वजह से मोटर जब ठंडे, जब प्रॉपर तरीके से हवा नहीं पास होगी तो मोटर प्रॉपर तरीके से कूल नहीं हो पाएगी। यहाँ पर आप क्या कर सकते हैं कि मोटर में यह जो कचरा है इसको आप साफ़ कर दें, नालियाँ आप इसकी क्लियर कर दें, जिसकी वजह से जो हवा पास हो वो प्रॉपर तरीके से पास हो, जिससे हमारी मोटर की जो है कूलिंग वो प्रॉपर तरीके से होती रहे। चौथा है लूज कनेक्शन। क्या होता है कि जो हमारी मोटरें होती हैं उनमें जो टर्मिनल होते हैं उनमें क्या होता है कि समय के साथ धीरे-धीरे ये जो बोल्ट होते हैं ये लूज हो जाते हैं। कारण क्या होता है कि जब मोटर में सप्लाई देते हैं तो इसमें करंट आता है, करंट की वजह से यहाँ पर हीट उत्पन्न होता है, हीट की वजह से इनमें विस्तार होता है। फिर जब मोटर हम बंद कर देते हैं तो इसमें फिर संकुचन होता है, तो ये विस्तार और संकुचन की वजह से यहाँ पर लूजिंग होने जा, हो जाती है। इस लूजिंग की वजह से या काफ़ी समय तक जब हम इसको प्रॉपर तरीके से टाइट नहीं करते हैं तो इस लूजिंग की वजह से कार्बन यहाँ पर आ जाता है और इस वजह से जो हीटिंग यहाँ पर होने लगती है लूजिंग की वजह से, और इसकी वजह से भी हमारे मोटर में हीटिंग होने लगती है। तो आप क्या करें कि जब मैंने अभी यहाँ पे बताया था ना आपको कि एक शेड्यूल बना लें आप तीन से छः महीने का, तो तीन से छः महीने के आप इस शेड्यूल में आकर के आप प्रॉपर तरीके से इसके कनेक्शन को भी चेक कर लिया करें, जिससे क्या होगा कि हीटिंग की प्रॉब्लम नहीं आएगी। पांचवा है रॉन्ग कनेक्शन। अब रॉन्ग कनेक्शन में क्या है कि मोटरों में तीन प्रकार से कनेक्शन करते हैं हम, स्टार में करते हैं, डेल्टा में करते हैं और स्टार डेल्टा में मोटरों का कनेक्शन हम करते हैं। जो छोटी मोटरें होती हैं उसमें हम स्टार में कनेक्शन करते हैं, जो बड़ी मोटरें होती हैं उसमें स्टार और स्टार डेल्टा में कनेक्शन करते हैं। अब मान लीजिए हमारी जो मोटर है वह मान लेते हैं हम कि 20 एचपी की हमारी मोटर है और उसमें हम जब लोड उसको हम चला रहे हैं या कोई भी चीज़ हम उससे जब यूज़ कर रहे हैं उसको, तो उसमें मान लीजिए हमारा पाँच एम्पियर का ही करंट उसमें फ़्लो हो रहा है। तो इसकी वजह से जब मोटर में हमारे करंट कम फ्लो होगा और मोटर हमारी बड़ी है और उसमें हमने कनेक्शन किसका कर रखा है, चूँकि हम जानते हैं कि साढ़े सात एच पी तक की मोटर में हम स्टार में कनेक्शन करते हैं, तो निश्चित बात है बीस एच पी की मोटर है तो इसमें हम डेल्टा में कनेक्शन करेंगे। तो इस और हमें लोड जो हमें इससे करंट जो इसमें आ रही है वो कितना है, पाँच ही एम्पियर है। तो जो मोटर है हमारी उसको पूरी क्षमता के साथ हम यूज नहीं कर रहे हैं, तो वहाँ पर हमें मोटर को स्टार में ही कनेक्शन हमें उसका करना चाहिए, जिससे कि मोटर प्रॉपर तरीके से काम करती रहे। अगर वहाँ पर अगर आप डेल्टा में कनेक्शन करते हैं तो आप जानते होंगे कि मोटर की जो डेल्टा में जब कनेक्शन होता है तो एक कॉइल में हम 415 वोल्ट सप्लाई देते हैं और जो हमारा जो स्टार होता है उसमें 220 वोल्ट हम सप्लाई देते हैं। तो इसमें क्या होता है कि वोल्टेज ज़्यादा आता है और हम पूरी क्षमता से काम करवा नहीं रहे हैं, इसकी वजह से भी मोटर में हमारी हीटिंग होने लगती है।
छठा है कॉयल रेजिस्टेंस। क्या होता है कि जो हमारी मोटरें होती हैं, अगर सिंगल फेस की है तो या थ्री फेस की है तो, अगर थ्री फेस की है तो उसमें तीन कॉयलें होती हैं। तो अगर मोटर हमारी थ्री फेस की है तो अगर इनके इनका जो रेजिस्टेंस होता है कॉयलों का वह बैलेंस होना चाहिए। मान लीजिए अगर 2.1 है तो 2.2 या 2.3, इससे ज़्यादा बैलेंस अनबैलेंस नहीं होना चाहिए। पता चला कि जो कॉयल का रेजिस्टेंस है वो 3.1 के आसपास तक चला जा रहा है, तो इसकी वजह से क्या होता है कि जब रेजिस्टेंस अनबैलेंस होगा जो हमारी मोटरों की कॉयल का है, तो इसकी वजह से करंट भी अनबैलेंस होगा, जिसकी वजह से मोटर में हमारी हीटिंग होगी। तो आप प्रॉपर तरीके से चेक कर लें कि रेजिस्टेंस कहीं अनबैलेंस तो नहीं है। जो सातवां है हमारा फेस फेल। अब फेस फेल क्या होता है कि मोटर में अगर सिंगल फेसिंग हो रही है तो भी मोटर में हीटिंग होने लगती है। अब मान लीजिए किसी कारण से, मान लीजिए जो हमारा कॉन्टेक्टर है उसमें थ्री फेस इनकमर में और थ्री फेस आउटगोइंग में हम यहाँ पर सीधे मोटर में सप्लाई दे देते हैं। अब यहाँ पर क्या है कि मोटर में सिंगल फेसिंग होने लगी, तो यहाँ पर मान लीजिए एक फेस हमारा ब्रेक हो रहा है तो दो फेस पर भी मोटर चलेगी। अब दो फेस पर मोटर चलने की वजह से मोटर में प्रॉपर तरीके से वोल्टेज नहीं आएगा, जिससे इसकी वजह से करंट जो है हमारा अनबैलेंस हो जाएगा, करंट हमारा बढ़ जाएगा, क्योंकि दो फेस पर ही मोटर चलेगी। तो इसकी वजह से भी मोटर में हीटिंग होने लगती है। तो आप प्रॉपर तरीके से चेक कर लें जब भी कभी भी हीटिंग हो कि उसमें तीनों फेस प्रॉपर तरीके से आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं। जो आठवां है प्रॉपर माउंटिंग। अब प्रॉपर माउंटिंग क्या है कि जो हमारी मोटर होती है उसके बेस में प्रॉपर तरीके से हम नट बोल्टिंग करके ही मोटर को हम कनेक्ट करते हैं, तब इसके साथ हम कोई लोड को हम जोड़ते हैं। तो अब क्या है कि धीरे धीरे करके ये जो बोल्ट होते हैं वो लूज हो जाते हैं। लूज होने की वजह से जो मोटर की जो इफिशियंसी है वो अच्छे से काम नहीं करती है, मोटर अच्छे तरीके से काम नहीं करती है। इसकी वजह से भी मोटर में हीटिंग होने लगती है, क्योंकि एक्स्ट्रा लोड उस पर मोटर पर पड़ने लगता है। तो आप इसके नट बोल्टों को आप प्रॉपर तरीके से चेक कर लें, अगर वो लूज हैं तो उनको ढंग से आप टाइट कर दें, तो इससे यह हीटिंग की प्रॉब्लम हमारी दूर हो जाएगी। नौवां है हमारा टेम्परेचर। मोटर की जो नेम प्लेट होती है उस पर लिखा हुआ होता है कि मोटर कितने टेम्परेचर पर काम करेगी। मान लीजिए 50 डिग्री सेंटीग्रेड पर मोटर लिखा हुआ है काम करने के लिए, और यहाँ का टेम्परेचर यदि मान लीजिए 60 डिग्री है तो उसकी वजह से भी मोटर में हीटिंग होने लगती है। तो आप देख लें कि मोटर में टेम्परेचर कितना लिखा हुआ है, कितने टेम्परेचर पर मोटर हमारी काम करेगी। तो मोटर को उसी टेम्परेचर पर लगाना चाहिए, मतलब उसी इन्वायरमेंट में आप लगाएं जिस टेम्परेचर पर मोटर चलने के लिए कंफर्टेबल हो, जिससे मोटर में हीटिंग नहीं होगी। जो दसवां है हमारा पावर फैक्टर। मोटर में स्पष्ट रूप से लिखा हुआ होता है कि 0.8 से लेकर के 0.85 के बीच में मोटर हमारी चलेगी। अब किसी कारणवश जो इनपुट का जो पावर फैक्टर है वह डाउन हो गया, 0.6 हो गया, 0.65 हो गया, जिसकी वजह से करंट जो है हमारा वो बढ़ जाएगा। अब करंट बढ़ने की वजह से मोटर में हीटिंग होने लगती है। तो आप क्या करें, यहाँ पर कैपेसिटर बैंक वगैरह लगा करके जो हमारा पावर फैक्टर है उसको इम्प्रूव कर दें, इसकी वजह से मोटर का पावर फैक्टर अच्छा हो जाएगा और मोटर में हीटिंग की प्रॉब्लम नहीं होगी।
जो ग्यारहवां है हमारा कनेक्टिंग लोड। क्या होता है कि मोटर के साथ में, ये हमारी मान लीजिए मोटर है, इस मोटर के साथ में हमारा एक लोड जुड़ा हुआ होता है, तो यह कपलिंग के साथ एक लोड जुड़ा हुआ होता है। अब क्या होता है कि हमारी मोटर तो ठीक है, लेकिन जो जो हमारा जो लोड जुड़ा हुआ है उस लो वह लोड जो है हमारा मान लीजिए गियर बॉक्स है, अब वह गियर बॉक्स जो है हमारा वो जाम हो रहा है, तो जिसकी वजह से जाम होने की वजह से मोटर पर एक्स्ट्रा लोड पड़ेगा, जिसकी वजह से भी मोटर हमारी हीट होने लगती है। तो आप यहाँ पर क्या करें कि मोटर में इस कपलिंग को हम खोल दें आप और मोटर को फ्रीली चलाएं, जिससे यह क्लियर हो जाएगा कि आपका गियर बॉक्स जाम है या मोटर में कोई प्रॉब्लम है। तो अगर गियर बॉक्स जाम होगा तो मोटर हमारी हीट होगी। तो अगर इससे क्लियर हो जाएगा कि अगर आपकी बैरिंग में प्रॉब्लम है या कोई और प्रॉब्लम है तो आप इसको सही कर लेंगे, और अगर गियर बॉक्स में प्रॉब्लम है तो गियर बॉक्स को आप सही करके मोटर की हीटिंग की प्रॉब्लम को आप दूर कर लेंगे। तो ये कुछ दोस्तों ग्यारह तरीके से मोटर में हीटिंग आती है। तो अगर आपसे कभी भी इंटरव्यू में इस तरह की कोई प्रश्न पूछा जाता है तो आप इस तरह से आप उसको समझा करके उसको आप सेटिस्फाई कर सकते हैं, जिससे आपका इंप्रेशन बहुत ही अच्छा बन जाएगा। तो मुझे उम्मीद है दोस्तों कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। इस वीडियो संबंधी अगर आपके मन में कोई क्वेरी है, कोई कन्फ्यूजन है तो उसको भी कमेंट करके जरूर पूछिएगा। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। नमस्कार दोस्तों।